ये हमारी रिश्वत है और इसी रिश्वत में हम अपने बच्चे को कामयाब करके भेजेंगे।
ये सुरेंद्र पुनिया जी हैं, Ours Academy के डायरेक्टर हैं। और कड़वा सवाल ये है, इनके ऊपर आरोप है और वो भी जनता का, और मेरा भी कहीं ना कहीं पे आरोप, ये मान ही सकते हैं आप। मुझको लगता है कि सर आपकी एचएयू के अंदर तकड़ी सेटिंग है, आप कोई ना कोई वहां से पेपर लीक करवाते हैं, बच्चे आपका वही पेपर रीड करते हैं, जिसकी वजह से उनका वीएलडीए के अंदर, बीएससी एग्रीकल्चर के अंदर कहीं ना कहीं पर उस सेटिंग के बेस के ऊपर आपका बच्चा क्लियर हो जाता है, पेपर क्लियर हो जाता है। क्या ये सच है?
देखो दीपेश जी, आपकी इस बात को मैं बिल्कुल खंडन करता हूँ।
अगर आप आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं में हैं तो सावधान हो जाइए। अगर आपका बच्चा इन क्लासेस के अंदर पढ़ता है या भाई बहन पढ़ता है तो साहब आप सावधान हो जाइए, क्योंकि आज जिस विषय के ऊपर बात करने वाले हैं वो खतरनाक होने वाला है। और आज मैं कहीं और नहीं, एक ऐसी एकेडमी पर मौजूद हूं जिसके क्वेश्चन दिए हुए साहब बड़ी-बड़ी बुकों के अंदर छपते हैं। और हरियाणा की एजुकेशन के अंदर अगर Ours Academy का नाम ना आए तो एजुकेशन भी कहीं ना कहीं पर अधूरी नजर आती है। और सबसे खास बात करने वाले हैं कि ये हमेशा कुछ ना कुछ नया लेकर आती है, खास तौर पर उन स्टूडेंट्स के लिए जो अपनी जिंदगी के अंदर कुछ बड़ा करना चाहते हैं। आज जानेंगे कि खास क्या है। कोई और नहीं, हमारे साथ में यहाँ के डायरेक्टर मौजूद है जिनका नाम है सुरेंद्र पुनिया जी। सर नमस्कार।
नमस्कार जी, नमस्कार।
सर आज सीधी बात, हरियाणा के अंदर जब भी नाम आता है आपका नाम जो है वो पहले आ जाता है, क्योंकि काफी सारे क्वेश्चन जो हैं वो आपके दिए हुए होते हैं, हर जगह पे छपते भी हैं। मुद्दे की बात यह है कि अब नया क्या लेकर आने वाले हैं, आगे एग्जाम होने वाले हैं बच्चों के,
सबसे पहले तो आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से सभी विद्यार्थियों और अभिभावकों का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। नमस्कार। सबसे पहले जैसे आपने पूछा नया क्या करने वाली है एकेडमी, आप सबको पता है कि आज हमारे बोर्ड्स की परीक्षाएं स्टार्ट हो चुकी हैं दसवीं और बारहवीं क्लासेस के लिए। हरियाणा बोर्ड की परीक्षाएं इस मंथ में हैं, अगले मंथ में सीबीएसई बोर्ड की परीक्षाएं हो जाएंगी। और पेरेंट्स की चिंताएं जैसे जैसे परीक्षाएं चल रही हैं उनकी चिंताएं भी बढ़ती जा रही हैं कि एग्जाम के बाद हम बच्चे को क्या करवाएं। तो एट्थ क्लास के बाद जितने भी बच्चे आज के टाइम एजुकेशन में अगली क्लासेज में जाने वाले हैं और प्लस टेंथ और प्लस टू के बाद जो बच्चे अपने करियर के बारे में चिंतित हैं, उन विद्यार्थियों को बताना चाहता हूं कि आज Ours Academy उनके लिए हर साल की तरह एक मेगा स्कॉलरशिप टेस्ट लेके आ रही है। सत्रह अप्रैल को पहला स्कॉलरशिप टेस्ट होगा ये। जो विद्यार्थी एग्जाम से फ्री हो चुके हैं वो ज़रूर इस एग्जाम को दें और जिनके एग्जाम लेट हैं वो भी ज़रूर इस एग्जाम को दें। इस एग्जाम के अंदर एट्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी बच्चे एग्जाम दे सकते हैं।
इसका फायदा क्या होगा?
ये जो स्कॉलरशिप टेस्ट आपसे कंडक्ट किया जा रहा है सभी विद्यार्थियों का, मैं बताना चाहूँगा इस टेस्ट के माध्यम से आप अपनी जो भी फ्यूचर में अगली क्लासेस के लिए जाएँगे उसके अंदर जो भी एडमिशन यहाँ बच्चे का होगा, जैसे बीएससी एग्रीकल्चर हो, वीएस हो, वीएलडीए हो या एनडीए डिफेंस वाले जो कोर्सेज होते हैं, एयरफोर्स, नेवी, या इसी तरह से हमारा जो संकल्प कैरियर इंस्टीट्यूट है, आईआईटी और नीट की जहाँ तैयारी करवाई जाती है, नाइन्थ क्लास से ट्वेल्थ क्लास के बच्चों को चार साल, तीन साल और दो साल की तैयारियों के साथ पढ़ाया जाता है। उन विद्यार्थियों को जो एडमिशन मिलेगा अपनी अकेडमी में वो इसी टेस्ट के माध्यम से मिलेगा और इस टेस्ट में जिस बच्चे के अच्छे मार्क्स होंगे उनको स्कॉलरशिप भी दी जाएगी, ताकि कोरोना काल से जो पेरेंट्स इनकम के source of point of view से भी डाउन जा चुके हैं, उनके बच्चे भी अच्छी एजुकेशन ले पाएँ। और साथ में विद्यार्थियों के पेरेंट्स के साथ साथ विद्यार्थियों के साथ साथ पेरेंट्स को भी काउंस-, कैरियर काउंसलिंग भी उसी दिन सेम डे को हम करेंगे। उसका भी हमने एक घंटे का सेशन रखा है कि ताकि आप अपने बच्चे के भविष्य को लेकर कोई भी क्वेश्चन या कोई भी क्वेरी आपके माइंड में है तो आप अपनी संस्था में आके उसके बारे में बेटर नॉलेज ले सकते हैं।
सर, स्कॉलरशिप का आपने जिक्र किया, स्कॉलरशिप टेस्ट दीजिए, आपका फायदा होगा। क्या क्या फायदा होगा, कोई एक दो चार गिनवा तो दीजिए। बहुत सारे इंस्टीट्यूट ऐसे हैं जो करवा रहे हैं स्कॉलरशिप का टेस्ट जी, हम करवा रहे हैं, हम करवा रहे हैं, हम करवा रहे हैं, लेकिन लिखित के अंदर या फिर वर्बली आप ये तो बताइए कि आपका ये फायदा हो जाएगा, आप अगर आपके नंबर इतने आते हैं तो आपकी, अ, फीस की कटौती इतनी हो जाएगी या फिर कुछ भी एक्स वाई जेड।
देखो, ये चीज़ है, जब Ours Academy का नाम आता है तो जितने भी कोर्सेज चल रहे हैं आज के टाइम Ours Academy में, उन सभी कोर्सेज में बच्चों के एडमिशन्स के लिए जब एडमिशन लेने आता है तो हमारी जो फीस होती है और अकेडमी से काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि यहाँ पे जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं उनकी सैलरी बहुत ज़्यादा होती है और इसी वजह से उनको बेटर एजुकेशन मिल पाए, इसी पे हमारा हमेशा प्रयास रहते रहते हैं। तो उन बच्चों की जो भारी भरकम फीस होती है, जो बच्चे नहीं दे पाते लेकिन पढ़ाई में अच्छे होते हैं, उन विद्यार्थियों को स्कॉलरशिप टेस्ट के माध्यम से उनकी जो फीस है उसमें पाँच परसेंट से लेकर पच्चीस परसेंट तक की छूट मिलेगी, ताकि वो बच्चे अपनी एजुकेशन को अच्छी तरह से ग्रहण कर पाएँ और कोई इसके साथ साथ भी उन बच्चों को अच्छी एजुकेशन यहाँ प्रोवाइड कर सकें वो बच्चे। साथ में यहाँ पे अदर फैसिलिटीज़ भी बहुत हैं, जैसे ऑनलाइन क्लासेज भी हैं, वो सब जैसे डाउट काउंटर्स हैं, लाइब्रेरी है, वो सब भी उन बच्चों को इसी टेस्ट के माध्यम से अच्छे मार्क्स जैसे जैसे लेंगे उनको फ्री ऑफ कॉस्ट वो, वो चीज़ें भी उनको प्रोवाइड की जाएँगी।
ऐसा है सर, इंस्टीट्यूट बहुत हैं मार्केट के अंदर, बहुत हैं, भरे पड़े हैं, एक ईंट मारो चार के ऊपर लगेगी जाके, बोला जी ये हालात हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं, आपके पास खास क्या है?
बहुत अच्छी बात की दीपेश कि इंस्टीट्यूट तो बहुत हैं, एजुकेशन जगह जगह पे भी ओपन हुए हुए इंस्टीट्यूट्स। तो Ours Academy ऐसा क्या करती है कि हर साल यहाँ पे बच्चे सारी इंस्टीट्यूट को क्रॉस करके यहाँ तक पहुँचते हैं। तो उसका एक ही रीज़न है कि हमने जितने भी एंट्रेंस टेस्ट की तैयारी करवाते हैं तो उन सबसे पहले तो हम टेस्ट यहाँ बच्चों को कंडक्ट करते हैं, हम पहले ये देखते हैं कि उस बच्चे का लेवल है या नहीं है उस कंपटीशन में आगे जाने का। इस टेस्ट के माध्यम से जब हमें आकलन हो जाता है कि बच्चा अच्छा कर सकता है तो उन्हीं स्टूडेंट्स को हम एडमिशन देते हैं। जिन बच्चों का बेस बहुत कमज़ोर होता है उन बच्चों को हम इन एंट्रेंस टेस्ट की तैयारी के लिए फिर अदर क्राइटेरिया के हिसाब से उनको पढ़ाया जाता है। साथ में जो यहाँ फैसिलिटी प्रोवाइड की जा रही है Ours Academy के अंदर, उसके अंदर हम सुबह छः बजे से लेकर रात को बारह बजे तक यहाँ पे एजुकेशन चलती है, लाइब्रेरी के माध्यम से, डाउट काउंटर के माध्यम से। रेगुलर जो क्लासेज होती हैं वो ऑफलाइन के साथ साथ बच्चों को extra online class, night classes भी प्रोवाइड की जाती हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, उन, ताकि उन बच्चों की किसी भी टाइप के कोई भी सब्जेक्ट कमज़ोर ना जाएं। क्योंकि आजकल जितने भी एंट्रेंस टेस्ट होते हैं, सब में सारे सब्जेक्ट की कमांड होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कॉम्पिटिशन का दौर धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है।
सर एक सीधा सवाल और कड़वा सवाल, ये सुरेंद्र पुनिया जी हैं, Ours Academy के डायरेक्टर हैं, और कड़वा सवाल ये है, इनके ऊपर आरोप है और वो भी जनता का, और मेरा भी कहीं ना कहीं पे आरोप, ये मान ही सकते हैं आप। मुझको लगता है कि सर आपकी एचएयू के अंदर तकड़ी सेटिंग है, आप कोई ना कोई वहां से पेपर लीक करवाते हैं, बच्चे आपका वही पेपर रीड करते हैं, जिसकी वजह से उनका वीएलडीए के अंदर, बीएससी एग्रीकल्चर के अंदर कहीं ना कहीं पर उस सेटिंग के बेस के ऊपर आपका बच्चा क्लियर हो जाता है, पेपर क्लियर हो जाता है। क्या ये सच है?
देखो दीपेश जी, आपकी इस बात को मैं बिल्कुल खंडन करता हूं कि हम पेपर लीक करवाते हैं। सबसे पहली बात तो हमारी जो हरियाणा की यूनिवर्सिटी एच या लाला लाजपत राय यूनिवर्सिटी है, इस यूनिवर्सिटी की सबसे खासियत क्या है कि यहाँ जो भी एंट्रेंस टेस्ट एग्जाम कंडक्ट किया जाता है उसके अंदर इतनी सख्ताई होती है कि, कि एक क्वेश्चन इधर से उधर नहीं होता है। इस यूनिवर्सिटी में जितने भी प्रोफेसर्स का वर्क कर रहे हैं उनके बच्चे भी इंक्लूडिंग मेरे पास कोचिंग लेने आते हैं। अगर ऐसा होता तो उनके बच्चे मेरे पास कोचिंग लेने कभी नहीं आते।
नहीं सर, आरोप लगाने की वजह है, मैं ऐसे ही नहीं लगा रहा हूं और जनता ऐसे नहीं लगा रही है। आरोप लगाने की सीधी सीधी एक वजह है, वहां पे जाते हैं, पूछते हैं बच्चों से, बेटा कहां से पढ़े थे, आपका एडमिशन बीएससी एग्रीकल्चर एचएयू में हो गया, जहां पे लोग इंतजार करते हैं। बच्चे कहते हैं Ours Academy, दूसरे से पूछ लो Ours Academy, तीसरे से पूछ लो Ours Academy. सर ऐसा है, सेटिंग तो आपकी है, आप मानो चाहे ना मानो।
देखो दीपेश जी, ये बात आपकी जेन्युइन है कि यूनिवर्सिटी के अंदर 80 से 85 परसेंट जो सीटें होती हैं वो Ours Academy के बच्चे ही सिलेक्ट होते हैं उन सीट्स पे। इसका एक ही रीज़न है कि हमारी जो टीम जो लगी हुई है Ours Academy की, वो टीम पूरा जो मटेरियल है उसके लिए अलग से टीम हमने लगा रखी है और हर साल अपने मटेरियल को अपडेट करते हैं। यूनिवर्सिटी का जो पैटर्न है पेपर बनाने का, उस पैटर्न में से हम एडवांस चलते हैं। यूनिवर्सिटी में जो क्वेश्चन आज पूछे जाने वाले हैं उसको हम एक साल पहले तैयार कर चुके होते हैं, ताकि उन बच्चों के जो बच्चे यहाँ कोचिंग लेने आ रहे हैं इतनी दूर से चल के, पूरे हरियाणा ही नहीं अदर स्टेट से बच्चे कोचिंग लेने आते हैं, जैसे राजस्थान है, पंजाब है और एनसीआर एरिया से बच्चे यहाँ पहुँच रहे हैं, तो उन बच्चों को हम नहीं चाहते वो निराश होकर यहाँ से जाएँ। तो यहाँ पे इतनी मेहनत उन बच्चों के पीछे की जा रही है कि एक भी क्वेश्चन यूनिवर्सिटी में मान लो 200 क्वेश्चन का एंट्रेंस टेस्ट है तो उसमें 180, 185 क्वेश्चन Ours Academy के करवाए हुए मिलेंगे। इसी तरह से 100 क्वेश्चन अगर किसी टेस्ट में आ रहे हैं तो 100 में से 90 95 परसेंट क्वेश्चन Ours Academy के करवाए हुए मटेरियल में से आते हैं। और कई बार तो बच्चे ये भी कह के जाते हैं, सर क्या ये टेस्ट यूनिवर्सिटी ने जो कंडक्ट किया है ये आपके अपने मटेरियल में से बनाया गया है? तो मैं यही बताना चाहूँगा, इस तरह मेहनत है, इसमें कोई सी टाइप की कोई सेटिंग की जरूरत नहीं है। अगर जैसे दीपेश जी ने पूछा कि हमने यूनिवर्सिटी में दो चार बच्चों से बात की तो उन्होंने Ours Academy का नाम लिया, तो मैं आपको एक बात और कहना चाहता हूँ, आप एक बात उनसे और पूछते हैं उनका बैकग्राउंड क्या है, तो आपको पता चलता है उनका बैकग्राउंड क्या है। कोई बच्चा बिल्कुल फार्मर फैमिली से बिलोंग करता है, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो मेहनत स्टार्टिंग से इंटेलिजेंट हैं, जिन्होंने अच्छी गाइडलाइन मिल गई Ours Academy के माध्यम से तो वो टॉप कर गए यूनिवर्सिटी में। और कई बच्चे तो ऐसे भी हैं जिनके पेरेंट्स लेस बच्चे हैं, बट वो दूध सुबह या अर्ली मॉर्निंग उठकर कोई न्यूज़पेपर बेचकर, कोई दूध बेचकर अपनी पढ़ाई का पैसा बड़ा इकट्ठा करके यहाँ पढ़ने के लिए आए हुए हैं। तो ऐसे बच्चों के साथ हम नाइंसाफ़ी नहीं कर सकते, क्योंकि हमें क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ Ours Academy ने कभी किया ही नहीं। जब हम 2008 में लगे थे, हम चार बच्चों को लेके लगे थे और आज हमारे पास हज़ारों बच्चे यहाँ पढ़ रहे हैं और सारे बच्चे जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी फ़ील्ड में अच्छी कामयाबी लेके जाते हैं। यही रीज़न है कि वो बच्चे आज सिलेक्शन की दौड़ में
नारा, नाराज़ तो नहीं होगे क्योंकि सवाल कड़वा था और कई देर तक आपने ना तसल्ली से जवाब दिए।
दीपेश जी, सवाल आपका अचानक मुझसे इस तरह का सवाल पूछना मेरे लिए, देखो चिंता मतलब एकदम चिंता तो होगी थी भी ऐसा सवाल कैसे एकदम मेरे सामने आ गया, लेकिन मुझे इसकी सच्चाई बोलने में मुझे कोई डर नहीं है, किसी टाइप की कोई संकोच नहीं है। और ये बात आज आपने ही पहली बार नहीं पूछी है। हज़ारों पेरेंट्स जब यहाँ बच्चे का एडमिशन कराने आते हैं तो उनका पहला क्वेश्चन ही यही होता है कि जब सिलेक्शन ही आपकी अकेडमी के सिलेक्टेड बच्चों का होना है या सारे सिलेक्शन ही आपकी अकेडमी से जाने तो अब मेरे बच्चे का सिलेक्शन करवाने का क्या लोगे? तो मैं उस टाइम भी मेरा एक ही जवाब होता है, ये उन पेरेंट्स से पूछ भी सकते हैं जिनको मैंने हमेशा एक ही जवाब दिया है कि हमें सिर्फ़ बच्चा चाहिए और उसकी ट्वेंटी फोर आवर्स में से पंद्रह घंटे पढ़ने वाला बच्चा हमें दे दो, यही हमारी कंडीशन है, यही हमारी रिश्वत है और इसी रिश्वत में हम अपने बच्चे को कामयाब करके भेजेंगे, यही मैं उनको हमेशा कहता हूँ और इसी वजह से आज Ours Academy के
चलो ये बात तो एक्सेप्ट करते, रिश्वत तो आप लेते हैं।
देखो सर, ये जो रिश्वत मैं तो हर पेरेंट्स से कहूँगा, जो बच्चा आप उसी बच्चे को मेरे पास भेजें, जो बच्चा अपने जिसमें जुनून हो काम करने का या सिलेक्शन लेने का जुनून हो, जैसे कहते हैं कि अगर हमें कोई भी काम या कोई भी चीज़ हम शिद्दत से अगर उसकी गुजारिश करें तो पूरी कायनात उसको हमारे तक जुटाने में लग जाती है। तो वही बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि वो बच्चे मुझ तक ज़रूर अप्रोच करें जिनके अंदर जुनून है यूनिवर्सिटी में सिलेक्शन करवाने का या सिलेक्शन लेने का, वही बच्चे ज़रूर आएँ और दिन रात मेहनत करें, फिर उनका रिजल्ट मैं आपको दूँगा सिर्फ अपनी अकेडमी की फ़ीस में, वो भी स्कॉलरशिप के साथ।
क्या बात है सर, लगता है मैंने कि ओम शांति ओम ताजी ताजी देखी है सर ने शाहरुख खान की, उसमें तगड़ा डायलॉग था ये कि पूरी कायनात जुट जाती है, लेकिन ये सच भी है, कोई झूठ नहीं है। अगर आप शिद्दत से लगते हैं तो सर कायनात जो है वो ज़रूर हमारा साथ देती है। और अगर आप यहाँ पर कम कांटेक्ट करना चाहते हैं तो नंबर ऊपर चल रहा है, लेकिन हाँ सत्रह तारीख को ग्यारह बजे स्कॉलरशिप का टेस्ट है, आप आइए टेस्ट दीजिए, आपका बेनिफिट होगा। अगर आप टेस्ट नहीं देंगे और उसके बावजूद आप यहाँ पर आएँगे तो शायद हो सकता है फीस का लोड आपके ऊपर ज्यादा पड़े और एग्जाम देने का एक बेनिफिट और भी होगा, आपको पता चल जाएगा कि आपका लेवल क्या है। देखते रहें H R twenty news India आपके बाद सत्रह तारीख ग्यारह बजे रजिस्ट्रेशन करवा लें, लिंक ऊपर है, Ours Academy पर एग्जाम है, स्कॉलरशिप का टेस्ट है। अगर आपने टेस्ट दिया फायदा आपका, अगर आपने टेस्ट नहीं दिया तो नुकसान आपका। उठाना क्या है आपके हाथ में। देखते रहे H R twenty news India आपके पास। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।